नमस्कार दोस्तों, भारत की मिलिट्री को एंटी टैंक मिसाइल चाहिए, अच्छी राइफल्स चाहिए, इजराइल के साथ डील भी हो जाती है और फिर यही डील कैंसिल कर दी जाती है। फिर से इसी डील को रिवाइव करते हैं और फिर कुछ समय बाद फिर से कैंसिल कर दिया जाता है। क्या है पूरा माजरा जानते हैं इस वीडियो में। साथ ही भारत इजराइल से कौन-कौन से हथियारों को खरीद रहा है इसकी भी पूरी डिटेल जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इजराइल और भारत की दोस्ती या कहें कि डिफेंस से संबंधित उपकरणों के बिजनेस में अलग ही तरह का वातावरण देखने को मिल रहा है। वैसे तो भारत बहुत बड़े स्तर पर इजराइल से आधुनिक डिफेंस के उपकरणों जैसे air defence system, fighter jet के लिए radar और मिसाइल्स आदि खरीदता रहता है। आमतौर पर यह माना जाता है कि भारत रशिया के बाद सबसे ज्यादा हथियार इजराइल से ही खरीदता है। लेकिन कई ऐसे उदाहरण भी सामने आ रहे हैं जब इजराइल तो अपनी तरफ से भारत को पूरा सहयोग करता है, परंतु भारत इजराइल के साथ की गई डील को बार-बार अलग-अलग कारण देकर कैंसिल कर देता है। इसका उदाहरण देखिए, भारत ने 8000 इजरायली स्पाइक नाम की एंटी टैंक मिसाइल का एग्रीमेंट किया, फिर इसे कैंसिल कर दिया। फिर से जैसे ही पाकिस्तान के साथ टेंशन बढ़ने लगी तो फिर से इसी डील को आगे बढ़ाया। इजराइल ने 8000 स्पाइक मिसाइल की डिलीवरी के लिए तैयारियां शुरू कर दी। अगस्त 2017 में इजराइल की राफेल कंपनी ने भारत की सरकार के मेड इन इंडिया प्रोग्राम को ध्यान में रखते हुए कल्याणी ग्रुप के साथ पार्टनरशिप करके भारत में ही प्रोडक्शन फैसिलिटी शुरू कर दी। दोस्तों, इजराइल की राफेल और फ्रांस की राफेल फाइटर जेट वाली कंपनी को एक ना समझें, दोनों अलग-अलग कंपनियां हैं, दोनों के नाम की स्पेलिंग भी अलग है। खैर वापस आते हैं डील पर। 2017 के अंत में फिर से यही spike deal कैंसिल कर दी गई। क्यों? वो इसलिए कि भारत की डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation ने दावा किया था कि वह स्पाइक के लेवल की ही एंटी टैंक मिसाइल जल्दी बना लेगा। लेकिन फिर से 2018 में इसी spike deal को फिर से रिवाइव किया गया और कहा गया कि 8000 नहीं 3000 एंटी टैंक मिसाइल इजराइल से खरीदेंगे, बाकी 5000 भारत खुद डीआरडीओ के माध्यम से बना लेगा। फिर से इजरायली कंपनी राफेल ने तैयारियां शुरू कर दी, लेकिन फिर वही बात हुई। अभी हाल ही में भारत सरकार ने फिर से इस डील को कैंसिल कर दिया। साफ शब्दों में कहें तो इंडियन मिलिट्री को अपने टैंकों की रेजिमेंट को बचाए रखने और दुश्मन के टैंकों को बर्बाद करने के लिए जो इतनी जरूरी एंटी टैंक मिसाइलें चाहिए होती हैं वह पिछले 10 वर्षों से नहीं मिली हैं, ना राफेल से और ना ही डीआरडीओ से। भारत की डीआरडीओ जिस एंटी टैंक मिसाइल को इतने वर्षों से बना रहा है उसे नाग या कोबरा मिसाइल के नाम से भी जाना जाता है।
500 मीटर से लेकर 4 किलोमीटर तक दुश्मन के टैंक को बर्बाद करने वाली यह मिसाइल के एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं और उम्मीद है यह भी जल्दी इंडियन मिलिट्री को मिल जाएगी। इजराइल के साथ ऐसा व्यवहार पहली बार नहीं हुआ है। भारत की आर्मी को अच्छी क्वालिटी की पैंतालीस हजार राइफल्स चाहिए थी। इसी के लिए 2010 में इशू हुए टेंडर में दुनिया भर की 28 कंपनियों को कॉन्टैक्ट किया गया। लास्ट में सिर्फ इजराइल की ही राइफल हर पैरामीटर पर सही पाई गई, यानी कि सब कंपनियों की राइफलें रिजेक्ट हो गई। लेकिन फिर वही समस्या, एक अकेले बचे इजरायली वेंडर से नहीं खरीदेंगे, कंपटीशन में कम से कम दो वेंडर जरूरी हो, सरकारी नीति है। कुछ लोगों ने करप्शन होने की बात भी कह दी और फिर से इजरायली राइफल के ऑर्डर को कैंसिल कर दिया गया। अक्सर लोग कहते हैं कि भारत की डिफेंस डील करने की पॉलिसी इतनी खराब है कि अक्सर पांच से दस साल की देरी हो जाती है और डील फाइनल भी नहीं हो पाती है। इसी का एक और उदाहरण देखिए, पाकिस्तान अक्सर बॉर्डर एरिया में भारतीय जवानों के खिलाफ स्नाइपर राइफल से लगभग एक किलोमीटर की दूरी से हमला करके सैनिकों को भारी नुकसान पहुंचाता रहता है। भारत ने भी नई स्नाइपर राइफल के लिए 20 कंपनियों को कॉन्टैक्ट किया, उनकी राइफल्स के ट्रायल भी हुए, लेकिन इस बात पर डील फाइनल नहीं हो पा रही है कि उनमें से कोई भी कंपनी इन राइफल्स में इस्तेमाल होने वाली बुलेट्स को नहीं बनाती है और हम उसी से डील करेंगे जो राइफल और उसकी बुलेट को खुद ही बनाती हो। खैर, सरकारी नीति है, बदलने में टाइम तो लगेगा ही। वापिस आते हैं इसराइल पर। ऐसा नहीं है कि इसराइल के साथ हम सारी डील्स कैंसिल ही कर देते हैं। इसराइल से हम Air defense के लिए पाइथन मिसाइल खरीदते हैं, फाइटर जेट के लिए डर्बी मिसाइल और बालाकोट में स्ट्राइक करने के लिए इस्तेमाल हुए लेजर गाइडेड मिसाइल्स को भी खरीदते हैं। भारत हवाई क्षेत्र की निगरानी के लिए इसराइल से फाल्कन AWACS प्लेन भी खरीदता है। मीडियम रेंज के air defence system Barak eight को भी खरीद रहा है। हमारे सुखोई थर्टी एमकेआई में भी भारत के ही कई इजरायली जैमर लगाए गए हैं। तेजस के लिए एल्टा एएसए radar भी इसराइल से ही लिया गया है। भारत इसराइल से ही निगरानी के काम के लिए अनमैंड एरियल व्हीकल यानी हीरोन TP drone को भी खरीदता है। यानी भारत बिजनेस तो खूब देता है इसराइल को, बस समय की मांग यही है कि इसराइल के साथ अलग-अलग डील्स को हाँ ना हाँ ना वाली कंडीशन में फंसाए रखने से बचना चाहिए। इसराइल के साथ जिस तरह के हाँ ना के संबंध भारत अपना रहा है उसके बारे में आपकी क्या राय है? खासतौर पर यह देखते हुए कि इसराइल ने 1999 में कारगिल के मुश्किल हालातों में हमें लेजर गाइडेड मिसाइलें दी थी। मुंबई में जब हमला हुआ था तब भी इसराइल ने अपने ट्रेंड कमांडोज को इस आतंकवादी हमले से निपटने के लिए भेजने के लिए भारत को एक पेशकश की थी। अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए, इसे शेयर करिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।